हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप लोग यहाँ पे अपने फ़ोन में Instagram Mein Camera को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपका जो फेस है वो यहाँ पे लॉन्ग दिखाता है। तो यहाँ पे जो कैमरा है उसमें जो है प्रॉब्लम आता है। यहाँ पे इंस्टाग्राम के कैमरा में जब आप उसको क्लिक करते हैं तो आपका Face Long दिखाता है। ओके, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले तो अपने फ़ोन पर आपको इंस्टाग्राम का जो ऐप है आपको उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग करनी है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग को ओपन करना है, फिर यहाँ पे आपको ऊपर की ओर आना है। ऊपर की ओर आने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन में आना है और यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन में आ जाना है। अब यहाँ पे आप लोग जैसे ही आएंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोग सर्च बार पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरीके से इंस्टाग्राम लिख लेना है। इंस्टाग्राम लिखने के बाद आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे ऐप परमिशन का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे ऐप परमिशन पे क्लिक करिए। ऐप परमिशन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कैमरा का ऑप्शन आ जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इस तरीके से परमिशन अलाउ करने को बोला जाएगा, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करके इसमें जो है आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे इसमें परमिशंस को अलाउ करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और आपको यहाँ पे अपने फ़ोन में एक बार जो इंस्टाग्राम का ऐप है उसको आपको प्ले स्टोर में जाके अपडेट ज़रूर करना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी।